नमस्कार दोस्तों, होप आप अच्छे ही होंगे। आज के मेरे चैनल health news में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको दांत खाज खुजली से निजात पाने के लिए कुछ विशेष मेडिसिन के विषय में मतलब बताया जा रहा है, तो कृपया आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो आइए सबसे पहले हम ये जो क्रीम आप देख रहे हैं cosvate-gm, इसके विषय में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त करते हैं कि इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो ये जो त्वचा संबंधित रोग होता है, खुजली वाली जो रोग होता है, आपके त्वचा पर खुजली वाली जो रोग हो जाती है और त्वचा पे आपके दाद भी हो जाता है और फफूंदी हो जाता है और जीवाणु संबंधित संक्रमण भी हो जाता है, लाली और खुजली और सूखापन आपको दिखता है और पैरों का दाद, जांघों के बीच का दाद और यूरिन इन्फेक्शन वाला दाद जिसे नीनामा बोलते हैं लोग, वहाँ पे भी अगर इन्फेक्शन और दांत खाज खुजली हुआ है किसी भी इंटरनल पार्ट में या बाहर कहीं पे भी दांत खाज खुजली है तो वहाँ पे इस क्रीम को लगाकर आप उससे निजात पा सकते हैं। काफ़ी समय से आपको दांत परेशान कर रहा है तो वहाँ पे भी इस क्रीम का प्रयोग कर सकते हैं। तो इस क्रीम का प्रयोग करते समय कुछ निम्न बातों का आपको ध्यान देना है, जैसे कि आपको गुनगुने पानी से जहाँ पर दांत खाज खुजली हुआ है उसे धोने के बाद इस क्रीम का प्रयोग सुबह दोपहर शाम दो से तीन बार कर सकते हैं, जैसे मतलब आपको निजात मिल सकता है। और भी कुछ बातों का ध्यान देना है, जैसे इस क्रीम को लगाते समय कोई और क्रीम का प्रयोग नहीं करना है और यदि आपको ये क्रीम में कोई साइड इफ़ेक्ट दिख रहा है जो कि आपके रोग से भिन्न हो तो आप इस क्रीम का प्रयोग करना बंद कर दें और अपने स्थानीय doctor से संपर्क कर लें। तो ये कंपनी जो है ऑकनेट हेल्थ केयर कंपनी के द्वारा बनाई गई medicine है, जिसका composition clobetasol propionate gentamicin and miconazole nitrate cream है। तो ये क्रीम बहुत ही आसानी से आपको आ, मिल सकता है किसी भी केमिस्ट शॉप पर और ऑनलाइन। तो 25 ग्राम के पैकिंग में ये क्रीम आता है, जिसकी कीमत की बात करें तो आप देखकर काफ़ी अचंभित हो जाएंगे। मात्र उनतीस रुपये तीस पैसे की क्रीम ये 25 ग्राम के रैपर में आपको मिल जाता है। आसानी से किसी भी केमिस्ट शॉप पर या ऑनलाइन आप ले सकते हैं। तो ये थी cosvate-gm के विषय में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ पूछना हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में सेंड कर सकते हैं। आपने वीडियो को लास्ट तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।